तो गाइसर आज मुझे पता चला है कि लोसेंटोस के पुलिस वालों ने मिलके एक खुला है कार शोरूम मुझे नहीं पता था कि यह पुलिस वाले भी कार शोरूम खोल सकते हैं तो आप देख सकते हो अभी हम इनके शोरूम पर बहुच चुके हैं ये शोरूम खोला पुलिस वालों ने और इस शोरूम को मैनेज भी पुलिस वाले करते हैं। इस शोरूम का ओनर भी पुलिस वाला है और इस शोरूम के सिक्योरिटी गार्ड भी पुलिस वाले हैं। सारे के सारे लोग सिर्फ पुलिस वाले हैं। चलो फड़ावर्ट से शोरूम पे चलते हैं और आप देख सकते हूं यहां पर कितनी सारी गाड़िया खड़ी है और यह सारी गाड़िया पुलिस वालों की गाड़िया है यहां पर मुझे एक लेमबोर गीनी बीक्री और यह खदरनाग खदरनाग सूपर कार आफ रोड कार स सब्सक्राइब लिए भी मैं सोच रहा हूं कि कौन सी गाड़ी ली जाया लैंबॉर्ग नहीं या फिर मर्सेडी वैसे मैं तो हैसे भूरा मेरे पास एक यह मेरे पास पैसे तो नहीं है पर मैं यह सारे की सारी गाड़िया लेकर आँगा चाहे फिर मैं खरीदो या फिर चुराओं अरे सर क्या चुराने की बाते कर रहे मैं बूल रहा था कि इस मर्सेडिस ने मेरा दिल चुरा लिए पर लैंब औरकीन ही जाद अच्छी लग रही है सर में तो मोलता हूँ अब लैंब औरकीन नहीं ले लेता हूँ तो सर फड़ावर्ट से पेमिंट कर दीजिये 5 मिलियन डॉनर की गाड़ी है 3-5 million एरे क्या हुआ सिर आपको हाट नगाने का अरे नहीं नहीं हाट अटेक नहीं आरा थोड़ी सस्ते लुगएं कोई मात नहीं ले लूँगा मझे इसकी टैश्टड्राइव करनी है Sorry sir, हम किसी customer को test drive नहीं करने देती क्या? Test drive नहीं करने दे? बिना test drive किया और मैं गाड़ी कैसे करीड हूँ एरे sir वो बात क्या है एक पर हमने customer को test drive करने कंप लिये गाड़ी दी थी वो गाड़ी ले की भाग क्या दुन्या में ऐसे लोग में बहुते तुम मेरी बेस्टी कर रहे हो मैं आपके साथ चलूगा क्या तुम ने मेरी बेस्टी कर दी इस तिये में एक भी गाड़ी ने करे दूँगा बाजु वाले शोरों में आपके साथ चलूगा क्या तुम भी मेरे साथ चलूगी अच्छे ठीक है चल लो तो काईसर अभी हम जाने वाले इस लेंब और किनी में टेस्ट ड्राइब करने बहुत ही जादा मजाने वाला है चलिए सार इस गाड़ी को बाहर निकाल लिए आराम से निकलना कई क्रेश ने हो जाए अरे तुम को क ठीक आरे टेंशन मतलो मैं बहुत फीलिक चलाता हूँ ये तो बहुत ही खतर ना के अरे रुको ठोड़ी टैस्ट ड्राइब करने दो वा ने सर सर अनु नीका करते है रुको तो चल्दीनट इक पर नीचाना पर चुप चुपचाब अपने हाथ उपर कर लो, एरे सर, सर क्यों हो गया, एरे टकले, दूसरी बार नी बोलूगा, चल्ले से अपने हाथ उपर करो, एरे सर, आप ये क्या कर रहे है, आपके पास तो अच्टा सारा पैसा है, आप सारी गाड़े खरीने चाहते थे, आप ये Lamborghini को चुरा रहें मेरे पास कोई पैसा पैसा नहीं है मैंने तुमको पागल बनाया था और मैं कोई गाड़ी नहीं खरीदने वाला था मैं तो सिर्फ चुराने वाला था अब चुप चाप खड़ रहे ना वाना टकले पे सीधा गोली मार दूगा चलो फड़ा उपट से इसके अंदर बैठे सर प्लीस काड़ी मचरो ये सर प्लीस अब तेरी टेले कितना बोलता है ये ले तो काईसर आभी हमने इस ट्रकले को ठोकर मार दिये और काईसर आप देख सकत हूँ हमें ये खंदरनाक सी पुलिस वाली Lamborghini ये फ्री में मिल चुकी है तो काईसर अब आप सोच रोगे कि ये तो पुलिस वालो की गाड़ी है वार हम से ट्रैक कर लेंगे तो वो ट्रैक नहीं कर पाएंगे क्योंकि मैं अपने दोस्त के पास लेंके जारा हूँ जो कि इसके सारे ट्रैकर निकाल कि इसकी नंबर प्लेट चेंज कर देगा ताकि किसी को कुछ पताना चले तो चलो फडावबर्ट से अपने दोस्त के पास चलते है और काईसर हमने स्रीव अभी एक ही लैंबर्ग निच रही है हम उनकी पूरो का फूरा शोरूम खाली करने वाले क्योंकि आज मैंने सोच है अपने लिए एक पुलिस कार कलेक्शन मनाने का और पैसे दे के तो मैं ये करने ने वाला मैं सब चोरी करके करूँगा चलो फडावबर्ट से अपने दोस्त को ये गाड़ी देने चलते है तो कैसर अभी आप देख सेकते हो इस लेंब और के निकॉम लेके आ चुके हैं हमारे दोस्तों के पास पुड़ा बट से यहां पर पार्क करते हैं इस गाड़ी को और आप याद रखना ये पूरा का पूरा पार्किंग पुलिस की गाड़ी चुराने वाला हूँ तो मेरे पास तो बहुत सारी गाड़ी ओने वाली है अगर इन गाड़ी में से आपको भी एक गाड़ी चाहिए तो आगे वीडियो में एक कोड आने वाला है अगर वो आप code जाके comment करोगे तो आपके घर पर वो गाड़ी आ सकती है तो वीडियो को end तक जरूर देखना कि को code कभी भी आ सकते है दो code आने वाले दोनों code को comment करना पड़ेगा बिल्कुल सई से जिसने भी comment किया उसके घर पर आएगी Lamborghini, Ferrari, Bugatti कोई भी पुलिस की गाड़ी आ सकती है जो भी आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को end तक जरूर देखना मेरी बात सुनू हमारे शोरू में चोरी हो चुकिये एक काले से लड़के ने हमारी लैब और की नी चुरा लिये जल्दी सा अपनी security बढ़ा लो सारे के सारे security guards के सारे के सारे guards के पास गंस होनी चाहिए ख़दरनाक गंस कोई भी चोरा तो सीरह उसको गुली मार देना हबीबी हम वापिस से आ गई मैं दुबाई से आई है लो सेंटोस के पुलिस का शोरूम में गाड़ी खरीदने हबीबी आज बहुत सारी गाड़ी खरीदती तो काईस देख दिया ना मैंने आपको भी दोखा लग रहा हूना एकदम दुबाई का शेक तो काईसर अभी आप देख सकते हों हम पुलिस वाले कार्ट शोरूम पर पहुचने वाले एकदम शेक बनके आप राचुकों मैं हबीबी हम आ गई अरे ये कोन है हबीबी तुम हमको नहीं चानती हम दुबाई का सबसे फेमस शेक होती हमारे पास बहुत सारा पाईसा होती अच्छा आपका नाम के हमारा नाम हमारा नाम हमारा सारी गाड़िया दिखाती। अरे हभीबी, मेरे बात सुनती। हभीबी, मुझे लगता है मैंने आपको कभी मेले देखा है। हभीबी, हमको टीवी में बहुत दोग देखा होती। क्योंकि हम दुनिया के सबसे अमीर आग्मी होती। इसलिए सब हमको जानती। अब जादा सवाल नहीं पूछती, सीधा गाड़िया दिखाती। तो काइजर, अभी मैंने इस पुलिस वाले को पागल फिर से बना दिया है। और इस बार भी इसके साथ बहुत ही बड़ा स्कैम होने वाला है। बताइए, आपका बजट कै है। अबीबी, तुम हमसे बजट पूछती, हमारा बजट कुछ नहीं होती, अलिमेटेट होती, अलिमेटेड। वाव अबीबी, ये वाली गाड़ी हमको अच्छी लगती। ओ, ये वाली भी अच्छी लगती। तो सराब खरीद लीजी ने। अबीबी, खरीदेगी, खरीदेगी, फड़ाफट से एक ट्रक मंगाते, जिसमें हम इन गाड़ी को पार्सल दुबही करती। हम इसका पेमेट करती। हम तुमको पेमेंट गोल्ड में करती। क्या तुम गोल्ड लेती। हाँ हाँ हम गोल्ड ले लेंगे। तो चल्दी से हमारी गाड़िया पेक करती, मैं तुम्हार लिए गोल्ड मंगाती। हाँ हलो अभीबी, सौ किलो गोल्ड पार सल करती। मुझे यहाँ पे गाड़िया खरितनी होती। क्या, यह तो सौ किलो गोल्ड मंगा रहे। लगता है ये बहुत ही है मेरा अदमी है जिल्दी से सकेरे ट्रक मंगा लेता हूँ ये लीजिए सर आपकी ट्रक आ चुकी है और दोनों गाड़िया में बिल्कुल रेडी है बस आप पेमेंट कर दीजिए हबीबी पेमेंट बस थोड़ी तेर में आती तुमारे लिए बहुत सारा सोना लाती हम तो बैसे हबीबी मैंने देगा इस सारे के सारे शेखों के पास बहुत सारे शेर होते आपके पास तो ये गाए है हबीबी इस सारे के सारे शेकों के पास शेर होती पर हमारे पास ये खतरनाक सी गाय होती ये गाय उन सारे के सारे शेरों से भी खतरनाक होती क्या तुमको इसकी टैस्टर में लेनी होती ने ने मुझे लेनी होती होती हम तुमको टैस्टर में ले देंगे मेरी काय आती धर अरे मुझे इसकी टेस्टर ने लेनी अरे लेती-लेती ने-ने-ने मैंने बोला ने लेती चुप-चाब लेती ओ क्योंगे sorry sir मैं लेती-मे लेती अरे अबीबी ये तो बहुती कतरनाक होती अरे क्या तुम कभी गाय पर नहीं बैटती और चल दिजे ट्रक में सारी गाड़िया भढती हाई बीवी दोनो गाड़िया आ जाती ट्रक में अरे मैं इसे क्यू बात कर रहरा हूँ अब तो चला गया चल दीजे यहाँ से निकलते हैं अरे हबीबी मैं वापिस से आ लए तुम वापिस आती और मैं चाहती बाई बाई हबीबी और काईज आप देख सेकते हो हमने उस पुरिस वालों को एक और बार पागल बना दिया वो भी एक शेक बन कि मैंने उसकी दो दो एक साथ गाडिया या पर चुरा लिये वैसे मैं रह्ता है कि पाच्चे गाडिया चुराऊंगा अगर मैं एक साथ पाच्चे खरिए तो उसको फोड़ा सा शक हो जाता इसलिए मैंने सिर्फ दोई काड़िया चुराई पर कोई बाद दी अभी हमाँ पास तीन तीन गाड़िया हो चुकी हैं पर आप टेंक्शन मतलों हमें इनका पूरो के पूरा शुरूंग काली करके रहेंगे अब फटापट से दोनों गाड़ियों को में डिलीवर करता हूं ब पूरे की पूरे मिलिटरी यहां पर बुला लिए सारे के सारे मिलिटरी वाले यहां पर आचुके अब हमारे शुरूम में कोई चुआ भी नहीं कुछ सकता मिलिटरी वालों मेरे पास सुनू कोई भी चोल चोली करते में दिखे तो टैंक से उड़ा देना मैं उस चोर को नह पर कोई नहीं है इनको लगता है कि यहां पर यह जालियां लगी वी यह फैंसिस लगे वे तो कोई नहीं आ सकता पर इनको पता नहीं पिछले जनम में मैं एक स्टंट बाइसाइकल राइडर था और ये सीधा अंदर क्या ही लेंडिंग करिये वो देको सामने सारे के सारे मिलिटरी वाले खड़े और हम यहां से अंदर घुसने वाले हैं लेट्स गो हमारी एंट्री हो चुकी है इनके गिराज के अंदर गिराज से हमें मतलब नहीं है हमें चाहिए इनकी गाड़िया तो का लोग बार खड़े हों के देख रहे हैं कि वो चोर कब आयेगा पर उनको के पता मैं आप घुस चुका हूँ और इन सारे के सारे पुलिस वालों को मैं मारने वाला हूँ यह एक कया अब यह तेरी बारी यह ले इन दोनों को तो चारों पुलिस वालों जो अंदर खड़े थे उनको आमने मार दिया है अब बारी चलिए से गाड़िया चुराने की चल्दी चल्दी गाड़िया ले यहां से निकलते है सबसे मैंने ये वाली ये सबसे ज़ादा ख़दरनाक लग रही है इन सब मेंसे ये सबसे ज़ादा अलग पुलिस वाली कारे है तो सबसे पहले हम इसी को चुराएंगे चलो फड़ाओ फट से चलते हैं बाहर और कैसर आप देख सकतो सारी गाड़ियों को मैं यहां पर खड़ा करने वाला हूँ ताकि मैं यहां से एक ही बारी में सारी गाड़िया लेके निकल लू तो एक गाड़ी हमने निकाली चलो फड़ाओ पट से चलते हैं दूसरी गाड़ी उड़ाते हैं और मैंने बैनी को फोन कर दिया है वो यहां पर थोड़ी दिर में आता ही होगा बैनी और मैमेल ये पूरा का पूरा शोरूंग खाली करने वाले अब वो तो निकाल ली अब बारी इस वाली गाड़ी की ये भी मुझे बहुत ही मस लग रही है इसको भी फड़ावट से निकाल लेते हैं यहां से लेट्स गो अरे वो छोर तो पताने कब आएगा एक सकीन ये क्या चल रहे है अरे ये छोर तो हमारे काड़ी चुरा रहे है अरे कैसर उसको पता चलिया चलिए से यहां से निकलते हैं अभी उस मैनेजर को पता चल चुका है हमें यहां से निकलना पड़ेगा बैनी भी यहाँ बना चुका है, बैनी, हम दोनों को अलग अलग जला पड़ेगा, जल्ले से गाड़ी लेके निकल ओके जी, तुम टैंक्शन मतलो चलो काईजर, बैनी अलग चला जाएगा, मैं भी यहाँ से निकल लेता हूँ बैसे जानने वाले जेल में तो मुझे जेल में तो बिल्कुल बी ने जाना और इन पुलिस वालों से कैसे बे करके बचना पड़ेगा तो चलो फुड़ा बच्छने निका तुका है, वो तो अच्छा है, यह गाड़ी बहुती ज्यादा फास्ट है एक तब ख़दर नाक पु पुलिस वाले आनी सकते हैं, आप देख से तो एक हैलिकॉप्टर जो कि मुझे बापर ढूंड रहा है, पर इनको क्या पता हम तो यहाँ पर आज चुके हैं पहाड़ों पर, चुलो फुड़ा पर से कहीं अच्छी जगह देखके मैं इसको छुपा देता हूँ गाड़ी को रुको, यहाँ पर अच्छा लग रहा है, यहाँ पर चुप चाप पेड़ों के बीच में डाल देता हूँ, कोई भी नहीं देख पाएगा, किसी को शक पी नहीं होगा, चलो फुड़ा पर से यहाँ पर गाड़ी को थोड़ी कर देते हैं तो काईजर बहुत ही देख चुकी और मुझे नहीं लगता आप कोई पोलिस वाला मुझे ढूंड रहा है, तो अब मैं आसे आराम से निकल सकता हूँ, हमने एक और खदरनाक सी सूपरकार चुरा लिए, ने ने दो और, एक बैनी के पास भी तो है, तो काईजर में दो दो तो सबसे पहले हमने चुराई तीक लेंबोर्गी ने उसके बाद दो ट्रक में चुराई है, उसके बाद दो और यह चुराई तो पांच बाद सूपरकार पुलिस के हमारे पास और रेडियो हो चुकी है, पर अभी भी उनके कलेक्शन में और भी गाडिया बाकी है, प्रचेंज करवाते हैं, अब बहुत हो क्या, मेरा पूरा का पूरा शोरूम खाली हो चुका है, सारे की सारी गाडिया चोरी होती जारी है, इसलिए मैंने बनाए यह खतरनाक सा सेक्रडी सिस्टम, मेरे पास स्रिफ तीन बुलिस की गाडिया बचिये, जो कि मेरे इस खतरना से फिंगर प्रिंट से चलता है, अब वो चोर चे सही आएगा, मैं उसको अपनी मशीन गन से बूर डालूँगा, अब वो यहाँ पर चोरी नहीं कर सकता, हाँ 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 हाँ, स्वागत नहीं करोगे हमारा, तो काई ज़ना भी आप देख सेक्ते हो, मैं यह खतरनाक सा हेलिकॉप्टर लेके आचुका हूँ, अब आप सोच रहें कि हेलिकॉप्टर से क्या करेंगी, और आप इसके नीचे देखो कि यहाँ पर एक मैगनेट लगा हुआ है, और इस मैगनेट से वो गाडिया मेरे पास आने वाली है, हमारे पुलिस ऑफिसर ने बहुत ही दिमाग लगा लिया, उसने बड़ी बड़ी दिवारे बना दी और उपर से कवर करना भूल गया, ऑफिसर आप टेंशन मतलो, मैं आपकी गाड़िया दो चुरा के लेके चाहूंगा, और आप देख सकते हूँ, यह गाड़ी यहाँ पर आ चुकी है, अरे यह क्यों रहे, मेरी गाड बना के दिया है, यह बहुत जादा खदरनाक है, अब उचब तक मुझे ढूड़ेगा, जब तक मैं इस गाड़ी को यहाँ पर ड्रॉप करने वाला हूँ, यह पना बैनी यहाँ पर यह आने वाला है, और यह गाड़ी कर दी, ड्रॉप और लगता है था तेज ड्रॉप कर कोई बात भी बैन ही समाल लेगा, अब चलते हैं वड़ावट से अगली कार चुराते हैं, वो हमारा कुछ नहीं कर सकता, बस वो नीचे से देखता रहेगा कि उसके साथ क्या हो रहा, उसको पूरा लूट लेंगे हम, और अभी हम वापिस से आ चुके, और यह क्या, मुझे इसको भी लेकर जलते हैं, एक सकिंड, एक काम करते हैं, एक ही बारी में दूसरी वाली उठाने कर ट्राय करते हैं, क्योंकि और वापिस कोन आएगा, हमने बारी वाली गाड़ी को तो पहले उठा लिया, बुगार्टी के साथ उस लेंब वार्गरी को ठाकर ने भी कोशिश एक काम करते हैं, उस मर्सिडिस को भी उठाई लेते हैं, वो बैचारी अके लिए क्या करेगी, उसको भी लेकर जलते हैं सीधा बैनी की बास, चुरो पडाव़बट से चलते हैं, वह हमारी आवारा की तरह है, ईपड़ावबट से उठालेते हैं, आजाओ, मैंसर अब हाँ सकते हो फाइनली मैंने सारी की सारी गाडियों को इस पर अटेच कर दिया है और इसको ले के चलते सिधा मैंने कि मास लैंबॉर्गणी बुगार्टी और हमारे कतरनाक्सी मर्जडीज लेट्सको लेके चलते हैं तोना हेलिकॉप्टर जादा ही भारी हो चुका है पर कोई बात कि यह सारी गाड़ियां चुरा लिए और तोना सा डिस बैलेंस हो रहा है लेट्स को फटाफट से चलते हमारे बैनी के पास तो कैसरा भी हमारी सारी की सारी गाड़ियों के डिलिवी हो चुकी है और आप सामने देख सेक्ट पुलिस वालों का हेलिकॉप्टर अभी भी हमें डूंड रहा है कंड़ी तो आप देख सेक्ट सा यह सारी की गाड़ियां को कि पीकृबी अपना काम हो गया चेशी पुलिस वालें को पताएने चलने वाला कि आप इक सारी आटनो तस 11 गाड़िया हमने चुराई थी और 11 गांटेनर्स के अंदर यह आ चुकी है इस गाड़ी में से सारे की सारे ट्रैकर हट चुकी है और इसकी नंबर प्लेट में चेंज हो चुकी है इसको चलाने में कोई दिक्कत निये इसको पुलिस पीड में लॉस सेंटोस में भगाओ कोई पुलिस वाला में रोपने नहीं वाला बस आगे देख के चलाना परना एक्सिडेंट हो सकता है तो काईसराज हमने सारी की सारी पुलिस के शोरूम से गाड़िया चुरा लिए और हमारा करेक्शन बहुत कदाना को चुका है अब दो तिन दिन बाद हम सारी की सारी गाड़िया बहार रोडों पर गुमाएंगे बहुत ही मजा आएगा तो गाईसराज की पर से बिता ही बहुत है